नासा का आर्टेमिस मिशन क्या है? ऐसी कभी कभार ही लोगों की मनोकामना पूरी होती है, कर दी लो, आओ सबको बताते हैं तुम्हारे चलते हुए। अब इतना ज्यादा मत लिखो बार बार आर्टेमिस मिशन आ गया बेटे, कमेंट बॉक्स में से हटाओ, ठीक है। आ जाओ साहब, आगे बढ़ते हैं साहब। तो ये क्या है नासा का आर्टेमिस मिशन, आइए चर्चा करते हैं, समझने का प्रयास करिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर थ्री के अंदर इंपॉर्टेंट है, टेक्नोलॉजी के अंदर इंपॉर्टेंट है, आप इसे यहां से देख सकते हैं। चलिए साहब शुरू करते हैं, नासा का आर्टेमिस मिशन क्या है। हमने ऑलरेडी इसको अपने क्वेश्चंस में रखा हुआ था और ये तुरंत यहां पर निकल करके आ गया है। आर्टेमिस मिशन हमारे लिए हमेशा की तरह एक बहुत बड़ी जिज्ञासा, वो इस बात की कि यार जब तुम पहले इतने साल पहले, आज से मतलब इतने, तो आप ही लोग बता दो, अमेरिका ने अपना अपोलो मिशन कब भेजा था? जब आदमी नील आर्मस्ट्रांग उतारा था, चंद्रमा पर उतारा था, वो सन कौन सा था, उस मिशन का नाम क्या था? ये मुझे आप बहुत पहले का बता दो, तब मुझे आर्टेमिस मिशन का माहौल बनाने में मजा आता है। फिलहाल के लिए ये समझ लो कि एक आर्टेमिस मिशन है जो कि चंद्रमा पर जा रहा है, वो पोस्टपोन हो गया है। पोस्टपोन कब से हो गया? तीस तारीख को जाना था, अब दो तारीख को जाएगा, ठीक है। सोमवार को जाना, तीस नहीं उनतीस को जाना था, अब वो दो तारीख को जाएगा, ऐसी न्यूज निकल करके आ रहा है, ठीक है। चलो साहब शुरू करते हैं साहब। आर्टेमिस मिशन से पहले मैंने आपसे कहा कि अमेरिका ने अपना जो अपोलो, कौन सा नंबर अपोलो था, चलो अपोलो तो मैंने बता दिया कौन सा अपोलो था, कौन से सन में भेजा था, कमेंट बॉक्स में लिख रहे हो, मजा नहीं आ रहा है। 1969 Apollo 11, ठीक है। अब सोच के देखो, उस घटना को हो चुके लगभग तिहत्तर साल, और तिहत्तर साल बोल दे रहा हूं मैं, नाइनटीन सिक्सटी नाइन के साथ तिरपन साल है ना। अब उसके बाद में अमेरिका को आज भी जब चंद्रमा पर मिशन भेजने की बात आती है तो आप जान करके हंसेंगे, आश्चर्य होगा कि भाई साहब वो तो ऐसी हरकत कर रहा है अमेरिका जैसे हम लोग गगनयान के साथ कर रहे हैं। हम फिर भी थोड़े से ज़्यादा हिम्मत वाले हैं भाई, ठीक है, हमारे, हमारा स्पेस प्रोग्राम थोड़ा लेट शुरू हुआ था। अमेरिका की हरकतें देखो कि जब वो पहले Apollo 11 के माध्यम से चंद्रमा पर आदमी उतार चुका है, नील आर्मस्ट्रांग को उतार चुका है, मैं पहले भी कह चुका हूं, वो उतार चुका है, कहता है वो ऐसा कहता है। मजेदार बात तो यह है कि वो ये भी कहता है कि चंद्रमा के ऊपर नील आर्मस्ट्रांग के पैर के निशान आज भी पड़े हुए हैं। कोई पूछता है यार इतनी तो मत फेंको यार, तिरपन साल के अंदर मतलब चंद्रमा पर पैर के निशान आज भी, मतलब कुछ भी। पता क्या कहता है अमेरिका, सुनो बेटा सीरियसली लो हमारी बात, क्योंकि वहां हवा नहीं चलती है और ना ही वहां बारिश होती है। तो जब हवा नहीं चल रही, ना ही वहां बारिश हो रही, तो वहां पर नील आर्मस्ट्रांग के पैर के निशान आज भी हैं। तो भाई जब ऐसी ही बात है तो तुम इतना डर काहे रहे हो? बोले क्यों यार, एक बार के लिए कैलकुलेट करो, तुम चंद्रमा पर फिर से मिशन भेज रहे हो। पता है कैसा मिशन भेज रहे हैं ये लोग? दो हज़ार बाईस में इनका ऐसा मिशन जा रहा है कि मिशन वहां जाएगा, अभी जाकर के चक्कर काटेगा, इंसान नहीं भेज रहे, उसमें गुड्डे गुड्डे धर के भेज रहे हैं, यानी कि डुप्लीकेट टॉयज रख के भेज रहे हैं ताकि उनके ऊपर असर देख सके, रोबोट समझ लो।
और वो मिशन अब जाएगा, उसका जो प्रभाव आएगा, यानी कि वो जब लौट के वापस आएगा, उसके प्रभाव का अध्ययन करने के बाद में फिर 2024-25 में ये आर्टेमिस 2 भेजेंगे। उसमें भी कुछ नहीं होगा, <laughs> उसमें भी केवल चंद्रमा के चक्कर काट के ये लोग वापस आ जाएंगे। उसके भी 6 साल बाद में 2030 में जाकर ये चंद्रमा पर इंसान उतरने भेजेंगे। यार गजब करते हो पांडे जी, हैं? मतलब तुम लोग जिस काम को इतना पहले कर चुके, चुके हो, उसको करने में फिर तुमको इतना डर क्यों लग रहा है? हैं? हमने एक बार आरएएस की परीक्षा पास करी, हमसे किसी ने कहा दोबारा दे लो, हमने कहा दोबारा पास कर ली लो। भाई परीक्षा दी, पास कर ली, हमको पता है कैसे होती है। अब तुम लोग परीक्षा देने में इतना काहे डर रहे हो यार? 19 है कि नहीं मुद्दे की बात? खैर वैज्ञानिक हैं, कन्विंस कर देते हैं, कह देते हैं। पहले तो बस पैर लगा के वापस आ गए थे, इस बार तो हम ये भी चेक करेंगे कि वहां रहना कैसे है, खाना कैसे है, कितना टाइम कटेगा वगैरह वगैरह। तो अभी हम अमेरिका वाली बात बताते हैं, ठीक है ना। ये तो हमने अपनी क्यूरोसिटी रखी है, बाकी तो आर्टेमिस 1 क्या है आइए विस्तार से चर्चा करते हैं साहब। तो आर्टेमिस 1 जो है वो मून पर भेजे जाने वाला नासा का एक मिशन है। आर्टेमिस 1, आर्टेमिस 2, आर्टेमिस 3, ये तीन मिशन जाएंगे साहब। जो 1 नंबर मिशन है ये मून पर जा तो रहा है, लेकिन इसमें कोई भी इंसान नहीं है, ठीक है। यहां पर इंसानों को रखने के लिए या इंसानों को भेजे जाने के लिए जिस कमरे का उपयोग किया जाएगा वो कमरा वहां पर उतारा जाएगा। कमरा कह लीजिए या फिर यूं कह लीजिए कि जो पेलोड है उसको चंद्रमा पर उतार कर देखेंगे, उसका नाम है ओरियन क्रू कैप्सूल। इस तथ्य को थोड़ा सा आप, हमारी निवेदन है कि आप इस तथ्य को याद कर लें। ओरियन, ओरियन को इसलिए याद कर लें। अच्छा, मैं थोड़ा सा आपको वैसी तकनीकी भाषा समझाने से पहले थोड़ा आपको एक बार तस्वीर दिखाता हूं। देखिए जी, रॉकेट जब जाता है ना, अरे कहां गया भाई, ये मान लीजिए कि रॉकेट है, इस रॉकेट के सिर पर ये जो जाता है ना पेलोड कहलाता है ये, और इस पेलोड में ओरियन जा रहा है। ओरियन क्या है? तो ओरियन एक ऐसा कमरा है जिसमें जाकर के लोग बैठ सकते हैं। फिलहाल लोगों को नहीं बिठा रहे हैं ये लोग, लेकिन इसमें बैठ करके लोग ऊपर जा सकते हैं। ये ओरियन क्रू कैप्सूल है जो चांद पर भेजा जाएगा और अंतरिक्ष में कुछ सैटेलाइट भी इसके साथ छोड़े जाएंगे। तो ये तो हो गया क्या है आर्टेमिस वन, वन मिशन। तो आर्टेमिस 1 मिशन एक रॉकेट है, उसके ऊपर ओरियन कैप्सूल है, चंद्रमा पर चक्कर लगाने जा रहा है। केवल चक्कर ही नहीं लगाएगा, ओरियन को चंद्रमा पर उतारेगा भी। उतारने के बाद में वहां कुछ दिन वो ओरियन रहेगा, फिर वो वापस वहां से अपलिफ्ट होगा, वापस लौटकर धरती पर आएगा। लगभग 42 दिन इसको इस पूरे कार्यक्रम के अंदर लगेंगे। कई लाख किलोमीटर की इसके द्वारा यात्रा की जाएगी। इसमें इंसान नहीं भेजा जा रहा है, ये इसकी खासियत हो गई साहब, ठीक है। तो ओरियन की कहानी समझ में आ गई, ठीक है। तो आर्टेमिस मिशन का लक्ष्य क्या है? फिलहाल ये चांद पर जाकर के टटोलने जा रहा है। क्या टटोलने जा रहा है कि साहब वहां के हालात कैसे हैं। आर्टेमिस 1 मिशन चांद पर पहुंचेगा, अंतरिक्ष यात्रियों की सुरक्षित वापसी का प्रयास करेगा, और पता लगाएगा कि नासा में जानने की कोशिश करेगा कि क्या अंतरिक्ष यात्रियों के लिए चांद पर हालात सही हैं या नहीं हैं, एस्ट्रोनॉट चांद पर जाने के बाद पृथ्वी पर सुरक्षित लौट सकते हैं या नहीं लौट सकते हैं। ये इन सभी प्रश्नों का ये यहां पर समाधान करेगा। साथ में ये, ये भी देखेगा, बायो एक्सपेरिमेंट करके देखेगा, पेड़ पौधे जो इंसान के द्वारा चंद्रमा पर ले जाए जाएंगे उनको पहले ही लगा के देखेगा कि उनके ऊपर कोई फर्क पड़ता है कि नहीं पड़ता है। ठीक है, एक बालक मुझसे बहुत अच्छी बात पूछ रहा है, मजा आ गया साहब। एक बालक मुझसे पूछ रहा है, अंकित जी, अभिजीत साहब नाम है इनका, अंकित जी इज्जत लेकर के बात कर रहे हैं तो हमें लग रहा है कि ये बड़े हैं, है ना, मतलब समझदार हैं, क्योंकि हमारा तो मतलब स्टेटमेंट ही है बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें। अंकित जी, आप चांद पर एलियंस हैं कि नहीं, सच सच बताना। <laughs> अभिजीत जी मतलब सच बताएं, मतलब आपने दिल की बात छीन ली हमसे। आप कमेंट लेके पूछ रहे हैं, सच सच बताना, आपने हम पर इतना विश्वास कर लिया, मतलब आप हमको मान रहे हैं कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग को चंद्रमा पर भेजने वाले हम थे। आप समझ रहे हो, आप हमको इतनी इज्जत दे रहे हो ना कि विश्वास नहीं हो रहा है, हमारी नींदें उड़ गई हैं, आंखें चौंधिया गई हैं। आप हमसे पूछ रहे हो कि वहाँ एलियंस हैं कि नहीं, आप हमको इतनी इज्जत दे रहे हो जैसे नील आर्मस्ट्रॉन्ग से पहले चंद्रमा पर हम गए थे। आप क्यों पूछ रहे हो, आपका सवाल देख रहे हैं आप, सच सच बताना यार, धन्य है आप, सो क्यूट यार, है ना। ऐसे ना करो यार, हम कौन सा अभी तक वहां गए हैं दादा, हम भी किताब पढ़ पढ़ा करके आपकी तरह दो किताब पढ़ के चार बातें पढ़ा दे रहे हैं, एकदम खलियर दिमाग है हम, बिल्कुल कतई नॉलेज नहीं है भाई साहब एलियंस फेलियंस का हमको, है ना। होता ना तो जादू पा करके आज हम बहुत कुछ कर रहे होते। ठीक है, चलिए फिर चलते हैं साहब हम, ओरियन क्रू कैप्सूल कैसा है। अब ये बड़ा सवाल बनता है, सर जी एक बात बताइए, ये कैप्सूल है कैसा? हमने कहा कमरे जैसा है भाई, ये कैप्सूल है, है ना। इसका नाम किसी एक नक्षत्र के आधार पर रखा गया है। 11 फीट और 11 फीट के आसपास की इसकी लंबाई चौड़ाई है, लंबाई है, और ये अपोलो के कैप्सूल की तुलना में काफी बड़ा है। इसमें 3 के बजाय 4 अंतरिक्ष यात्रियों के बैठने की जगह है। ओरियन में फिलहाल इंसानों की जगह पुतलों को बिठाकर भेजा जाएगा। नेक्स्ट जनरेशन स्पेस सूट और रेडिएशन लेवल चेक करने के लिए यहां पर चीजें भेजी जाएंगी। ठीक है, यहां पर स्नूपी नामक एक सॉफ्ट टॉय भी भेजा जा रहा है। सॉफ्ट टॉय मतलब टेडी बियर टाइप से, ठीक है ना, तो वो भेजा जा रहा है, उसके ऊपर हाल फाल फिर पूछा जाएगा सर ये रॉकेट कितना ताकतवर है, क्योंकि देखिए ये रॉकेट है, इसके टोपे पे आपने ओरियन बिठाया, रॉकेट में आग लगाई, रॉकेट पहुंचता हुआ पहुंच गया, ओरियन को वहां छोड़ा, रॉकेट घूम घाम लिया। अब सवाल है कि रॉकेट में इतनी ताकत कैसी है, तो देखिए दुनिया का सबसे ताकतवर माना जा रहा है इसको, ये सुपर हैवी रॉकेट माना जा रहा है। इसमें स्पेस लॉन्च सिस्टम लगा हुआ है, इसी को अपन एस एल एस सिस्टम कहेंगे, ठीक है ना। तो ओरियन नामक तो कैप्सूल हो गया, जिसके ऊपर लद के जा रहा है उसका नाम एस एल एस हो गया, जिसका पहले भी पहले कभी इस्तेमाल नहीं हुआ है, इस बात को आप जान लीजिए। ये जो रॉकेट है ना, ये 322 फीट लंबा है और 2600 टन इसके अंदर वजन है। 2600 टन का मतलब समझ रहे हैं आप, 2600 गुणा 1000, यानी 26 लाख किलो वजन है इसका। ठीक है, तो ये बात आपको समझ में आ गई। एक बालक पूछ रहा है, फिर से मजा ले रहा है हमसे, कह रहा है गुरुजी एक बात बताइए, इसको कैप्सूल में क्यों भेजते हैं? हाँ, आपका बस चले तो आप तो रॉकेट के मुंह पर इंसान को बांध के भेज दें कि जा सिमरन जी ले अपनी जिंदगी। ऐसा नहीं है मित्र, कैप्सूल इसलिए भेजते हैं क्योंकि जिस भी माहौल से आप गुजरें, अगर रास्ते में किसी प्रकार की तेज हवा या फिर वायुमंडल के परिवर्तन से, हवा की गति से टोपे पे आग ना लग जाए, ठीक है, कैप्सूल में आग ना लग जाए, इसलिए भेजते हैं यार। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बालक अलग आनंद ले रहा है कि सर उत्तर कोरिया पर वीडियो बनाइए, या तो फरमाइशी संगीत हमको कई बार लगने लगता है। इतना लेट हम सेशन लिया नहीं करेंगे कि आप थोड़े से रोमांटिक हो जाते हैं, कुछ भी मतलब डिमांड करने लगते हैं, गुरुजी उत्तर कोरिया पर सेशन बनाइए। चल आर्टेमिस मिशन रहा है, धन्य हैं आप सब लोग। ठीक है साहब, तो ये सब बातें समझ में आ गई। अच्छा, अब ये कितने दिन का होगा मिशन, ये भी थोड़ा सा जान लीजिए। ये छह हफ्ते यानी कि बयालीस दिन का मिशन होने वाला है। दो लाख चालीस हजार मील यानी तीन लाख छियासी हजार किलोमीटर दूर चंद्रमा पर पहुंचने में इसे एक सप्ताह का समय लगेगा। चंद्रमा के चारों ओर चक्कर काटेगा। कैप्सूल अड़तीस हजार मील यानी इकसठ हजार किलोमीटर दूर की कक्षा में प्रवेश करेगा। मजेदार बात बताता हूं मैं आपको, कुछ लोग तो यह भी मानते हैं कि चंद्रमा है ना, वो पहले पृथ्वी का ही हिस्सा हुआ करता था। एक बार कोई ग्रह जैसी चीज आकर के पृथ्वी से टकराई थी और भाई साहब वो टुकड़ा जाके गिर गया था। अच्छा, आपको एक पता नहीं फैक्ट पता है कि नहीं पता है, चंद्रमा पृथ्वी के चक्कर काटता है, अपन ये तो जानते ही है ना, पृथ्वी सूर्य के चक्कर बचपन से सुनते आ रहे हैं। वो भाई साहब जितनी देर में चक्कर काटता है ना, उतनी देर में अपनी अक्ष पर भी घूम लेता है। मतलब ये है कि अगर मान लीजिए कि ये यों यों चक्कर काट रहा है, तो ये चक्कर काट रहा है ना, तो ये अपनी जगह पर भी यों यों गोला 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 घूमते हुए निकल रहा है, यानी यूं यूं चक्कर काट रहा है ना। आपको इंटरेस्टिंगली ये बात जानकर आश्चर्य होगा कि वो इस तरह से घूमता है कि हमारे सामने उसका कभी पीछे वाला हिस्सा आगे आता ही नहीं है। मतलब आप यूं समझो कि वो घूम रहा है, अब वो घूम रहा है ना, तो वो इधर पहुंचा तो थोड़ा सा यूं घूम गया, फिर थोड़ा सा यूं घूम गया, फिर थोड़ा सा यूं घूम गया, फिर थोड़ा सा यूं घूम गया। हमारे सामने उसका फ्रंट ही रहता है हमेशा, हमको कभी उसका बैक दिखाई नहीं। चंद्रमा पीछे से कैसा हमको नहीं पता है। इसी वजह से वैज्ञानिकों में जिज्ञासा है कि इसके दक्षिणी ध्रुव की तरफ लोगों को उतारेंगे। तो ये आर्टेमिस मिशन जो है ना, इसके दक्षिणी ध्रुव पर ले जाने की बातें कर रहा है, ठीक है ना। तो इस चीज को आप यहां पर देख सकते हैं। तो सबसे बड़ा टेस्ट मिशन के अंत मैंने बता ही दिया वायुमंडल। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको फिर से एक बार बता दूं, जब ये वापस लौट के आएगा ना ओरियन मिशन, ये पृथ्वी पर वापस आएगा, है ना, पृथ्वी पर वापस लौट कर आएगा। इसका मतलब समझ रहे हैं आप? इसका मतलब ये है कि ये वहां पर चक्कर काटने के बाद जब अपना समय पूरा कर लेगा, तब ये लौट करके वापस पृथ्वी पर आएगा। और पृथ्वी पर जब आएगा ना, तब इसके अंदर किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो जाए, इसलिए इसके अंदर फिर से हीट को शील्ड करने, मतलब हीट को बचाने के लिए इस पर शील्ड लगाई गई है, ताकि इसको किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत ना हो। उम्मीद है कि आप सभी साथियों को यह बात अच्छे से समझ में आ गई हो। क्लियर हो गया साहब? बढ़े आगे, यहां तक की जानकारी आपको सबको मिल गई।
इसका नाम कैसे पड़ा? भाई एक सवाल और बहुत अच्छा सवाल है ये कि साहब इसको आर्टेमिस मिशन ही क्यों कहा गया? तो देखिए ग्रीक माइथोलॉजी है ना, उस ग्रीक माइथोलॉजी में ये माना जाता है कि जो अमेरिकन्स थे उन्होंने पहले नाम रखा था अपोलो। तो जो अपोलो नाम रखा था ना, वो अपोलो नाम था उसी का मतलब समानार्थी है, मतलब अपोलो जो है उसको सूर्य का देवता माना गया है। और ग्रीक माइथोलॉजी में अपोलो और आर्टेमिस जो है वो जुड़वा भाई बहन है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग किस्सा है, ये ध्यान रखिएगा। ग्रीक माइथोलॉजी में अपोलो और आर्टेमिस दोनों जुड़वा भाई बहन हैं और ये माना जाता है कि अपोलो सूर्य का देवता है और आर्टेमिस जो है वो चंद्रमा की देवी है। देवता और देवी ये लोग भी मानते हैं, है ना। तो भाई साहब ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। तो अपोलो कब गया ये मैंने आपको बता दिया 1969 में, और अब उसके बाद आर्टेमिस की बात हो रही है। मेरा क्रेज हमेशा यहीं पर बरकरार है कि यार तुम इतने साल बाद भी डर क्यों रहे हो, जाओ ना बुलंद खेलो यार मस्ती से, हम तुम्हारे साथ हैं टाइप से वो वाली बात है। ठीक है, अभी इनको डर ऐसा लग गया, इनने भाई साहब रॉकेट कल लॉन्च हो जाता शनिवार के दिन, पता भी नहीं, मतलब कल मंडे के दिन शाम को लॉन्च होने की बात थी कैनेडी स्पेस सेंटर से, लेकिन अचानक इनको पता चला कि इन्होंने जो रॉकेट लगाया उसके चारों तरफ जो सिलेंडर लगा रखे हैं उनमें से एक लीक मार रहा है। भाई साहब ये उसको बंद करवा दिया, बोले ना ना भाई साहब रोक दो फिर दिक्कत हो जाएगी टाइप से। ठीक है, बाकी तो सारा ज्ञान है वो आर्टेमिस 1 और आर्टेमिस 3 के बारे में है। ठीक है साहब, ये हम जानकारी आपको ऑलरेडी दे चुके हैं। ठीक है साहब, सेशन को शेयर वेयर करते रहिए, मतलब इसमें कोई कंजूसी मत करिए। UPSC कैटेगरी के अंदर अगर आप तैयारी करते हैं तो unacademy पर इस समय unacademy लाइट में आप लोगों को प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए बहुत ही शानदार प्रकार के, सोचिए पचपन हजार से ज्यादा बच्चे हमारे unacademy लाइट पर जुड़े हुए हैं। प्रोडक्ट की आप उप, उप, उपयोगिता इससे समझ सकते हैं, ठीक है ना। ये टेस्ट सीरीज है, पेड टेस्ट सीरीज है जिसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है बेटा, इसमें आपको बेस्ट एडुकेटर्स के द्वारा तैयार की हुई कंटेंट मिलती है, आप इसको अंदर पार्टिसिपेट।